नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर आ रही है पश्चिम बंगाल से। आपको बता दें कि ममता सरकार के एक और मंत्री के ऊपर CBI की रेड पड़ी है। आपको बता दें कि Moloy Ghatak के घर पर CBI की आठ टीमें पहुंची हैं। इसी के साथ ही Moloy Ghatak के छह ठिकानों पर CBI ने रेड मारी है। आपको बता दें कि कोयला घोटाला मामले में CBI एक्शन के मोड में है और लगातार इसको लेकर के कार्रवाई कर रही है। आपको बता दें इसी के साथ ही ये जानकारी भी सामने आ रही है कि Moloy Ghatak पहले ही ED की रडार पर थे। ED लगातार उन्हें समन भेज रही थी, लेकिन किसी न किसी तरीके से बहाना बना करके वो लगातार ED से बचते हुए दिखाई दिए। लेकिन जैसे ही CBI के हाथ कुछ इनपुट लगे, उन्होंने तत्काल आठ टीमों के साथ Moloy Ghatak के छह ठिकानों पर रेड मारी है। आपको बता दें कि कोयला घोटाला मामले में CBI ने पश्चिम बंगाल के कानून मंत्री और TMC नेता Moloy Ghatak के Asansol स्थित आवास पर छापा मारा है। Moloy Ghatak बंगाल के मुख्यमंत्री Mamata Banerjee के खास माने जाते हैं और TMC के कद्दावर नेता भी हैं। आपको बता दें कि लगातार Mamata Banerjee के मंत्रियों और इसी के साथ ही TMC पार्टी के नेताओं पर इस समय CBI और ED की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, जहां पार्थ चैटर्जी और इसके बाद अनुब्रत मंडल पर भी लगातार जांच कमेटी बैठ चुकी है, इनको गिरफ्तार किया जा चुका है। तो वहीं अब ममता सरकार के एक और मंत्री घटक के यहाँ पर भी CBI ने रेड करी थी। हालांकि पहले से ही वो ED के रडार पर थे, इससे लगातार Mamata Banerjee की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। इसी के साथ ही सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या पश्चिम बंगाल में Mamata Banerjee इसी तरीके से भ्रष्टाचारी मंत्रियों और नेताओं को अपनी ही पार्टी के लोगों को इस तरीके से संरक्षण देती थी या फिर उनके साथ करप्शन में वो भी लिप्त थी, जिसकी वजह से उन पर कोई भी कार्रवाई वो नहीं करती थी। देखा गया कि कैसे पार्थ चैटर्जी का जब काला चिट्ठा लोगों के सामने खुला, अर्पिता मुखर्जी के सामने से इतने ज्यादा कैश बरामद हुए कि लोगों की आंखें खुली की खुली रह गई, जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, अर्पिता मुखर्जी, पार्थ चैटर्जी दोनों को। जिसके बाद Mamata Banerjee एक्शन लेती हैं और ये कहती हैं कि भ्रष्टाचारी मंत्री या फिर किसी भी नेता का हमारे पार्टी से कोई संबंध नहीं है और उन्हें मंत्रिमंडल से बर्खास्त कर देती हैं और ये दिखाने की कोशिश करती हैं कि वो जनता की भलाई के लिए काम करती है और उनका भ्रष्टाचार से लेना देना नहीं है। लेकिन एक के बाद एक देखने को मिल रहा है कि कैसे TMC के नेता लगातार भ्रष्टाचार के मामले में लिप्त पाए जा रहे हैं। जहां पहले पार्थ चटर्जी का नाम सामने आया तो वही अनुब्रत मंडल वो भी Mamata Banerjee के बेहद खास माने जाते हैं और कहा जाता है कि जब से TMC पार्टी का निर्माण हुआ है तब से वो लगातार Mamata Banerjee के साथ ही हैं। उन्हें जहां पशु तस्करी मामले में गिरफ्तार किया गया है, तो अब नया सामने आया है केस कोयला घोटाले मामले में, जिसमें कि Moloy Ghatak के ठिकानों पर CBI ने रेड करी है। आपको बता दें, कोयला स्कैम मामले से दरअसल Mamata Banerjee के भतीजे अभिषेक बनर्जी का भी नाम सामने आया है। उनसे भी पूछताछ इस मामले को लेकर के की गई है। आपको बता दें कि बुधवार को सुबह करीब आठ साढ़े आठ बजे के लगभग CBI के अधिकारी अपने सुरक्षा दस्ते के साथ घटक के घर पहुंचे और रेड की कार्रवाई को शुरू कर दी। इस दौरान उनके साथ स्थानीय पुलिस के साथ साथ सीआरपीएफ के जवान भी शामिल हैं। आपको बता दें कि इस मामले में ED पहले से ही एक्शन के मोड में है। कोयला घोटाले में Mamata Banerjee के भतीजे अभिषेक बनर्जी कई लोगों के खिलाफ मामला दर्ज है। जानकारी के मुताबिक Moloy Ghatak को CBI की तरफ से कई बार पूछताछ के लिए भी तलब किया गया था, लेकिन उन्होंने हर बार बहाना बनाकर पूछताछ में शामिल होने से इनकार कर दिया। इसके बाद अब CBI ने उनके करीब पांच ठिकानों पर छापेमारी की है। इसके अलावा CBI Mamata Banerjee के मंत्री से पूछताछ भी कर सकती है। वहीं माना जा रहा है कि इसके तार Mamata Banerjee तक भी पहुंच सकते हैं, यानी कि CBI Mamata Banerjee से भी पूछताछ कर सकती है। बता दें, कोयला घोटाले के सिलसिले में CBI ने पश्चिम बंगाल में पांच स्थानों पर छापा मारा है। इसमें से चार कोलकाता में हैं और एक Asansol में है। इस रेड के दौरान TMC नेता Moloy Ghatak के परिसरों में तलाशी ली जा रही है। बता दें, रेड के दौरान CBI की आठ टीमें लगी हुई हैं। मलय Asansol से ही विधायक है। बताया जाता है कि CBI को TMC नेता को लेकर इनपुट मिली थी, जिसके बाद ये छापेमारी की गई है। इससे पहले ED ने भी TMC नेता से पूछताछ की थी। जांच एजेंसी का ये कहना है कि वो ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि क्या घटक इस कोयले के घोटाले में उनका कोई हाथ है या नहीं। आपको बता दें कि Moloy Ghatak दरअसल ममता सरकार में कानून मंत्री हैं और इस समय CBI उनके घर पर रेड कर रही है। कोयला घोटाला वही मामला है जिसमें ED कई बार अभिषेक बनर्जी से भी पूछताछ कर चुकी है और इसी के साथ ही अभिषेक बनर्जी की पत्नी के साथ भी पूछताछ की जा चुकी है। आपको बता दें कि CBI ने नवंबर 2020 में कोयला तस्करी का मामला दर्ज किया था। आरोप है कि हजारों करोड़ रुपए के अवैध रूप से खनन किए गए कोयले को पश्चिम बंगाल के पश्चिमी हिस्सों में संचालित एक रैकेट द्वारा बेचा गया था। साथ ही आरोप है कि कोयला कारोबार से होने वाली आय नेताओं को भेजी जाती थी। बता दें, इस मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ED ने मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत मामला दर्ज किया था। 27 नवंबर 2020 को CBI की तरफ से दर्ज की गई एफआईआर के आधार पर यह जांच शुरू की गई थी। जांच के दौरान प्रवर्तन निदेशालय को गुरुपदा माझी और जयदेव मंडल के करोड़ों की हेराफेरी का पता चला था। दोनों पर आरोप है कि गुरुपदा माझी में कोलकाता की छह शेल कंपनियों के जरिए अपराध की 104 करोड़ रुपए की रकम को इधर से उधर किया गया है। साथ ही ये भी आरोप है कि इस रकम से इन लोगों ने चल अचल संपत्तियां भी बनाई है। वहीं इस मामले में ED ने आरोपियों की करोड़ों रुपए की संपत्ति को भी जब्त किया था। करीब एक सौ इक्यासी करोड़ रुपए की चल अचल संपत्तियों को जब्त किया गया है। इस मामले में ED पहले ही कई आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है। ममता के भतीजे और TMC नेता अभिषेक बनर्जी से ED कोयला घोटाला मामले में कई बार पूछताछ कर चुकी है। उनके खिलाफ आरोप है कि अवैध कारोबार से मिले पैसे उन तक पहुंचाए गए थे। आपको बता दें, लगातार Mamata Banerjee के एक एक मंत्रियों पर ED और CBI का शिकंजा कसता जा रहा है, जहां तमाम जो उनके बड़े-बड़े और कद्दावर नेता माने जाते थे, इस वक्त लगातार ED और CBI के चंगुल में हैं। अगर बात हम पार्थ चटर्जी की करें तो वो भी जेल में है। इसी के साथ ही अनुब्रत मंडल को भी गिरफ्तार किया जा चुका है और अब बारी Asansol के विधायक घटक का है और इसको भी लेकर के यही कहा जा रहा है कि CBI ने कई बार उनको समन भेजा था। इसी के साथ ही वो ED की रडार पर थे। ED ने भी कई बार उनको समन भेजा था, लेकिन हर बार कोई ना कोई बहाना बना करके वो इस पूछताछ में शामिल नहीं हुए, जिसके बाद CBI को कुछ इनपुट्स हाथ लगे, कुछ जानकारियां उन्हें हाथ लगी, जिसके बाद ED की टोटल आठ टीमों ने सुबह सुबह ही उनके घर पर रेड की और फिलहाल ये कार्रवाई चल रही है। माना जा रहा है कि कुछ अहम जानकारी और कुछ अहम सबूत ED CBI के हाथ लग सकते हैं, जिसकी वजह से सुबह सुबह ही इस रेड को अंजाम दिया जा रहा है। आपको बता दें, जिस तरीके से लगातार TMC के नेता भ्रष्टाचार के मामले में पड़ते जा रहे हैं, पकड़ाते जा रहे हैं, नए नए पोल उनके खुलते जा रहे हैं, वैसे वैसे ममता सरकार की मुश्किलें बढ़ती जा रही है और कहा जा रहा है कि इस तरीके से अगर भ्रष्टाचार के पोल उजागर होते रहें तो जल्द ही पश्चिम बंगाल में ममता सरकार भी गिर सकती है। आपकी इस खबर पर क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।